हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ आप सभी को अपने चैनल में। तो आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में baju का डिज़ाइन Share कर रही हूँ। तो ये देखिए, सबसे पहले जितना स्लीव की लंबाई चाहिए और चौड़ाई चाहिए उस हिसाब से मैं यहाँ पे कपड़े की कटिंग कर ली हूँ। मेन कपड़े को हटा देना है और हमें कटिंग जो है वो अस्तर वाले कपड़े पे करनी है। तो ये देखिए, मैं शॉर्ट baju बना रही हूँ, तो इसकी जो मार्जिन के साथ में है तो मैं यहाँ पे मार्जिन के साथ में सिक्स इंच लंबाई रखी हूँ और चौड़ाई जो है वो डबल में फोल्ड करते हुए नाइन इंच रखी हूँ। तो इसी तरीके से आप अपने हिसाब से कटिंग कर लें, अपने बॉडी के मेजरमेंट के हिसाब से। और यहाँ पे मैं फिटिंग का निशान लगा रही हूँ सिक्स इंच पे, प्लस डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन का रखी हूँ। और शॉर्ट स्लीव है, शॉर्ट baju है तो ढाई इंच डाउन कर लेना है नीचे से। देखिए इस तरीके से डाउन ढाई इंच पे डाउन कर लेंगे और ऊपर के साइड भी ढाई इंच का निशान लगाएंगे इस तरीके से, जहाँ से मुड़ा हुआ है कपड़ा बंद है वहाँ से। और इस तरीके से baju का शेप देते हुए हमें कपड़े की कटिंग कर लेनी है। कपड़े की कटिंग करने के बाद हम क्या करेंगे, नीचे से मोहरी के साइड से वन इंच छोड़ देना है। देखिए एक इंच छोड़ करके ऊपर के साइड से भी एक इंच छोड़ी हूँ और बीच में तीन इंच पे इस तरीके से निशान लगा लेना है। थ्री इंच पे मैं यहाँ पे निशान लगाई हूँ। थ्री इंच का जो निशान लगा हुआ है उसके बीच में हमें फिर से उसका हाफ में निशान लगाना है। यहाँ तो पे मैं वन पॉइंट फाइव इंच पे मैं निशान लगाई हूँ। डेढ़ इंच पे निशान लगाने के बाद इस तरीके से स्केल को रखते हुए और इस तरीके से तिरछा करते हुए हमें baju के लिए डिजाइन के लिए लाइन ड्रॉ कर लेनी है। और नीचे के साइड जो वन इंच पे निशान लगा हुआ वहाँ पे इस तरीके से गोलाई देते हुए हम निशान लगा देंगे। उसके बाद इसको कट कर देंगे। तो देखिए इस तरीके से हमें स्लीव की कटिंग करनी है। अब इसी को रख करके हम मेन जो कपड़ा है उसको भी, मेन कपड़े को भी डबल में फोल्ड करके और ये अस्तर वाला जो कपड़ा है उसको हम इस तरीके से रख करके और मेन कपड़े की भी कटिंग कर लेंगे। ये देखिए नीचे के साइड से भी कटिंग की हूँ और जो आर्म होल की गहराई है वहाँ से भी हमें कटिंग कर लेनी है। जो लोग भी मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा सब्सक्राइब करने के बाद, ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। और Share कीजिएगा, लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। अब ये देखिए जो स्लीव का मेन कपड़ा है उसको हम सीधा वाला उसका जो पार्ट है वो बाहर ऊपर के साइड रखेंगे और उसी के ऊपर लाइनिंग वाले कपड़े को रखना है। और मोहरी के साइड में जिस तरीके से निशान लगा हुआ है, जिस तरीके से कपड़े की कटिंग हुई है उस तरीके से हमें सिलाई लगा लेनी है, दो पॉइंट मार्जिन छोड़ते हुए। सिलाई लगाने के बाद इस तरीके से कपड़े में कट लगा देंगे ताकि जब इसको पलटे तो फिनिशिंग अच्छे से आए। इस तरीके से अस्तर वाला जो पार्ट है उसको हम इस तरीके से पलटेंगे, बाहर के साइड कर लेंगे और अस्तर वाले कपड़े पे बिल्कुल किनारे पे सिलाई लगा देनी है। ये देखिए इस तरीके से कपड़े को हाथों की मदद से सीधा करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। अब इसको लाइनिंग वाला जो कपड़ा है उसको इस तरीके से अंदर के साइड रखना है और बिल्कुल कॉर्नर पे सेट की सिलाई हमें लगा देनी है फिनिशिंग के साथ। बहुत ही सुंदर ये स्लीव बन करके रेडी हो जाता है। इसका फाइनल लुक अभी आपको मैं दिखाऊंगी बनने के बाद।
अब ये देखिए इसी तरीके से बिल्कुल ही कॉर्नर पे इस पे सिलाई लगा देनी है। अब जो नीचे से मैं एक इंच पे जो गहराई दी हूँ, अगर आप चाहें तो और इसको डीप रखना चाहते हैं, यानी कि और गहराई देना चाहते हैं तो डेढ़ इंच या दो इंच तक भी इसमें रख सकते हैं। मैं यहाँ पे एक इंच की ही गहराई दी। उसके बाद मैं यहाँ पे जितना भी स्लीव का ओपन पार्ट है वहाँ पे भी सिलाई लगा करके अटैच कर देना है मेन कपड़े के साथ लाइनिंग के कपड़े को। ये देखिए इस तरीके से अटैच कर देना है। अब जितना भी इसमें एक्स्ट्रा कपड़ा आ रहा है उसको हम कट करके हटा लेंगे। अब यहाँ पे मैं एक बुकरम का पीस ली हूँ जिसकी लंबाई जो है मैं पाँच इंच ली हूँ और चौड़ाई जो है वो थ्री इंच ली हूँ। अब ये देखिए इस तरीके जिस तरीके से स्लीव वाले पे डिजाइन के लिए मार्किंग की थी उसी तरीके से बुकरम वाले पीस पे भी हमें मार्किंग कर लेनी है। और इस तरीके से थोड़ा थोड़ा कपड़े में आधा इंच कपड़ा मार्जिन छोड़ते हुए, सॉरी बुकरम में आधा इंच बाहर के साइड छोड़ते हुए हमें इस तरीके से डिजाइन को कट कर लेना है। अब इस डिजाइन को जो अस्तर वाला कपड़ा है उसके ऊपर हमें सिलाई लगा करके अटैच कर लेना है। बुकरम पे भी अच्छे से मार्किंग करके, यानी कि अच्छे से मेजर करते हुए हम मार्किंग करके कटिंग कर लेंगे। अगर आप चाहें तो यहाँ पे पेपर पेस्टिंग भी लगा सकते हैं। अब ये देखिए साइड से कपड़े को आधा इंच छोड़ करके कट कर लेना है और जो आधा इंच छोड़ा हुआ जो कपड़ा है उसको इस तरीके से फोल्ड करते हुए फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा देंगे। ये देखिए बुकरम वाला भी पीस रेडी हो चुका है। हम स्लीव को इस तरीके से डबल में फोल्ड करेंगे और बिल्कुल सेंटर में एक कट लगा देंगे। अब ये देखिए बिल्कुल सेंटर में एक कट लग गया है। अब कट के सामने से ही इस तरीके से अच्छे से बिल्कुल सीधा रखते हुए हमें बुकरम वाला जो पीस है उसको भी हम अटैच कर देंगे सिलाई लगा करके। बीच में मैं एक पिन लगाई हूँ ताकि सिलाई लगाते समय इधर उधर बिल्कुल भी ना हो। अब ये देखिए ये जो सिलाई लगानी है बिल्कुल बकरम के पास में लगानी है, बकरम पे नहीं लगानी है और बिल्कुल बकरम के पास में लगानी है किनारे पे। पूरे डिजाइन पे जहाँ पे घुमाव है, यहाँ पे जाने जहाँ पे इस तरीके कॉर्नर बना हुआ है वहाँ पे हम मशीन की जो बूट है वो उठाएंगे और सुई अंदर रहने देंगे और फिर कपड़े को घुमाते हुए अच्छे से फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा देंगे। अब ये देखिए पूरे डिजाइन पे सिलाई लग चुका है। अब इसको हम कट कर देंगे। थोड़ा सा मार्जिन छोड़ते हुए ही कट करना है। अब कट करने के बाद पूरे डिजाइन पे हम छोटे छोटे कट लगा देंगे। कॉर्नर पे कट अच्छे से लगा लेना है। अब इस तरीके से उंगली की मदद से इसको थोड़ा सा ऐसे पलट करके जब प्रेस करेंगे तो फिनिशिंग के साथ ही आएगा। अब इसको इस तरीके से अंदर की तरफ टर्न कर देंगे। ये देखिए अंदर कर देना है बुकरम वाले पार्ट को। और ये देखिए कितना फिनिशिंग के साथ ये डिजाइन जो है वो बन करके रेडी हो चुका है। अगर आप चाहें तो इसको ऐसे भी रख सकते हैं, मगर मैं इसके ऊपर बिल्कुल किनारे पे नहीं, किनारे से थोड़ा सा एक पॉइंट की दूरी छोड़ते हुए और इस पे मैं सिलाई लगा दूंगी सेट होने के लिए। आप अपने मर्जी के अनुसार इसमें कुछ भी चेंजेस कर सकते हैं, आप बिल्कुल ऐसे भी रख सकते हैं, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं आएगी।
बिल्कुल किनारे पे सिलाई मैं नहीं लगाई हूँ, एक पॉइंट कपड़े में दूरी रखते हुए कॉर्नर से एक पॉइंट की दूरी पे सिलाई लगा दी हूँ। और आप खुद ही देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग के साथ इसका जो लुक है वो आया है। अब इस पार्ट को हम साइड में रखते हैं। अब इसको नीचे लगाने के लिए मैं फ्रिल बनाऊंगी। तो ये देखिए जो कपड़े की जो चौड़ाई है वो मैं थ्री इंच रखी हूँ और कपड़ा कम था तो बीच में मैं ज्वाइंट करते हुए एक लंबी सी पट्टी तैयार कर लूँगी। ये ब्लाउज का मेन कपड़ा है। अच्छे से मजबूती के साथ पट्टी को जोड़ लेना है। अब इसको इस तरीके से डबल में फोल्ड करके पहले सीधी सिलाई लगा लेना है। ये देखिए इस तरीके से डबल में फोल्ड करके पहले सीधी सिलाई लगा लेंगे। और ये सीधी सिलाई जो लगेगी वो सीधे की तरफ ही लगेगा, जो उल्टा वाला भाग है इसका वो अंदर रहेगा, क्योंकि हमें इसको पलटना नहीं है, डायरेक्ट ही इस पर फ्रिल बनाना है। अब जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा था उसको मैं यहाँ पे कट कर ली हूँ। अब जितना मार्जिन है बाजू में, यानी कि मैं डेढ़ इंच मार्जिन रखी हूँ तो डेढ़ इंच पहले कपड़े पे पट्टी पे ऐसे ही सिलाई चलाऊंगी, उसके बाद फ्रिल बनाना स्टार्ट करूँगी। तो छोटे छोटे मीडियम साइज के और ज़्यादा दूरी पे भी नहीं, ज़्यादा नज़दीक पे भी नहीं, फ्रिल बना करके तैयार कर लेना है। ये देखिए फ्रिल भी बन करके रेडी हो चुका है। इसको इस तरीके से लगाना है मोहरी पे, अच्छे से रखते हुए सेट करते जाएंगे और बिल्कुल किनारे पे सिलाई लगाते जाएंगे। जहाँ पे पहले सिलाई लगा हुआ है ना किनारे पे, उसी के ऊपर हमें दोबारा भी सिलाई लगानी है ताकि उसके आसपास सिलाई ज़्यादा दिखाई नहीं दे। अभी देखिए बिल्कुल कॉर्नर पे ही मैं सिलाई लगा करके सेट कर दे रही हूँ। सेट करते हुए सिलाई लगाते जाना है। वे देखिए पूरे पे अच्छे से फ्रिल लग चुका है। अगर आप इसको चाहें तो ऐसे भी रख सकते हैं, मगर मैं मोहरी पे यहाँ पे लेस अटैच कर रही हूँ, तो गोल्डन कलर का मैं अभी लेस लगाऊंगी इस पर ताकि इसका लुक जो है वो और भी अच्छा है। ऐसे भी ये काफ़ी सुंदर लगता है, आप अपने मर्जी के हिसाब से इसको बना सकते हैं, कुछ भी इसमें चेंजेस कर सकते हैं। बाकी आपको वीडियो कैसा लगा, उम्मीद करती हूँ मेरा समझाने का तरीका आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर थोड़ा सा ही वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा मेरे वीडियो को। इसी तरीके का वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर ऑन कीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। जितना ज़्यादा हो सके मेरे वीडियो को शेयर कीजिए। मुझे आप सभी की सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो प्लीज़ आप सब लोग मुझे सपोर्ट कीजिए और मेरे चैनल को जितना ज़्यादा हो सके शेयर कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अब ये देखिए इसका फाइनल लुक, ये बन करके रेडी हो चुका है। कैसा लगा ज़रूर बताइए, मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है इसका डिज़ाइन देखने में। बाकी आप लोग ज़रूर बताइए कि आप लोगों को कैसा लगा। धन्यवाद।